Hi guys, welcome to again my channel, this is saqii here. Hope आप सब खैरियत से होंगे। तो ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है because इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसे स्कैल्पिंग इंडिकेटर के बारे में। अगर आप इस इंडिकेटर्स को यूज़ करते हैं तो आप स्कैल्पिंग में अच्छी एक्यूरेसी से प्रॉफिट बना पाएंगे। ये पहले भी हमने इस इंडिकेटर्स पर वीडियो बनाई थी, लेकिन वो आपको मैंने उस वीडियोस में बताया था कि आप किस तरह से ट्रेडिंग व्यू पर इस इंडिकेटर्स को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन बहुत से लोगों को ट्रेडिंग व्यू यूज़ करना बहुत मुश्किल लगता है, या वो कह रहे थे कि यार हमें कुछ ऐसा इंडिकेटर्स बताएं जो हम बाइनांस पर ही उसको यूज़ कर पाएँ और बाइनांस पर डायरेक्टली हम उसको यूज़ करते हुए स्कैल्पिंग कर पाएँ, because इस तरह थोड़ा ईजी होता है लोगों के लिए। समटाइम किसी के पास लैपटॉप अवेलेबल होता है या किसी के पास अवेलेबल नहीं होता, तो थोड़ा उनको इशूज फेस करना पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से उस इंडिकेटर्स को बाइनांस ऐप पर ही यूज़ करके प्रॉफिट बना सकते हैं स्कैल्पिंग में, या आप डे ट्रेड करते हैं फिर भी। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हुए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। और इसके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि आपको डेली की बेसिस पर फ्री में ही स्कैल्पिंग के सिग्नल प्रोवाइड किए जाएं तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं फ्री में। वहां पर आपको डेली की बेसिस पर दो से लेकर चार फ्री सिग्नल प्रोवाइड किए जाते हैं डेली की बेसिस पर, वो भी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ। यहाँ पर अगर आपको मैं दिखाऊं तो कल के ये कुछ सिग्नल थे जो हमने अपने फ्री वाले ग्रुप में शेयर किए थे। और इसके साथ साथ हम डेली की बेसिस पर वहाँ पर बिटसी और मार्केट की अपडेट भी शेयर करते रहते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर फ्री में ही लोग बहुत ज़्यादा प्रॉफिट बना रहे हैं, तो आप भी बना सकते हैं। आप भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करें और हमारे टेलीग्राम ग्रुप का हिस्सा बने और फ्री में ही प्रॉफिट बनाएं। सो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगेन हम यहाँ पर आते हैं अपनी बाइनांस ऐप पर। तो यहाँ पर मैं किसी भी क्वींस का यहाँ पर चार्ट ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो मैंने बीटीसी का चार्ट ओपन कर रखा है और यहाँ पर आपको कुछ लाइन्स शो होने लग गई हैं, ठीक है। तो ये इसको हम बोलते हैं फोर ई एम ए। अगर आप इसको ट्रेडिंग व्यू पर जाकर सर्च करेंगे तो वहाँ पर आपको फोर ई एम ही आप वहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो या, आप फोर ई एम ए लिखेंगे तो आपके सामने ये इंडिकेटर्स आ जाएगा। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर बाइनांस की, तो यहाँ पर जस्ट कुछ इंडिकेटर्स ही इन्होंने सिलेक्टेड किए होते हैं। यहाँ पर अगर हम इंडिकेटर्स पर जाएं तो यहाँ पर सिक्स इंडिकेटर्स हैं और इस सिक्स में से ही हमने यूज़ करने होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम कोई न्यू इंडिकेटर्स को ऐड नहीं कर पाते। तो यहाँ पर हम फोर ई एम ए को किस तरह से ऐड कर सकते हैं वो यहाँ पर हम सीखने वाले हैं, और उसको यूज़ किस तरह करना है, उससे प्रॉफिट किस तरह से बनाना है, वो सब हम इस वीडियो में ही देखेंगे। सो आपने इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर अगर मैं ट्रेडिंग व्यू ओपन करूँ तो यहाँ पर मेरा फोर ई एम ए सिलेक्टेड है और यहाँ पर ये बहुत ही अच्छी एक्यूरेसी से हमें स्कैल्पिंग करने में मदद देता है और यहाँ पर आप अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं स्कैल्पिंग में। यहाँ पर अगर आप देखें तो लगभग इसने इस जगह पर एक शॉर्ट का सिग्नल दिया था जब बीटीसी 21400 पर था। तो अगर आप यहाँ से देखें 2400 पर जब था बीटीसी, तो अभी अगर बीटीसी के आप प्राइस देखें तो बीटीसी के लगभग 1990 को टच किया, 6% तक इसने प्रॉफिट दिया है बीटीसी के चार्ट पर। बीटीसी में इसने हमें 6% का प्रॉफिट दिया है, जो कि अगर आप फ्यूचर ट्रेड कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होता है स्कैल्पिंग के लिए। तो यहाँ पर आप बाइनांस में इसको किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, सिंपल है। इसमें आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर इंडिकेटर्स वाले ऑप्शन पर जाना है। इंडिकेटर्स वाले ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मैं क्लिक कर लेता हूँ इंडिकेटर्स वाले ऑप्शन पर। यहाँ पर इंडिकेटर्स वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो आपके सामने ये वाला इंटरफेस ओपन होगा। तो यहाँ पर आपने सिलेक्ट करना है यहाँ पर EMA को, ठीक है। वहाँ पर 4 EMA, तो आपने यहाँ पर EMA को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर EMA को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं कि 10 EMA तक यहाँ पर आ रहे हैं। तो आप यहाँ पर 10 EMA को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। 10 EMA को आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो किस तरह से यूज़ करना है, उनकी सेटिंग्स क्या रखनी है। यहाँ पर इंडिकेटर्स की सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर आपने थोड़ी सी भी अगर उसकी लेंथ या कुछ भी उसकी मतलब वहाँ पर गलत टाइप कर दिया तो वो सारा इंडिकेटर्स की जो एक्यूरेसी है वो ख़राब हो जाएगी। तो आपने इन जो आपको बताऊँगा मैं यहाँ पर वैल्यूज़, आपने इन वैल्यूज़ को लाजमी नोट कर लेना है। कहीं पर किसी पेज पर नोट कर सकते हैं या अपने मोबाइल में ही नोटबुक पर इसको नोट कर सकते हैं। तो फर्स्ट यहाँ पर आपने 4 EMA को सिलेक्ट कर लेना है। वो किस तरह करना है आपने, यहाँ पर आप क्लिक करें इस पर सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ, इन चार पर आपने सिलेक्ट कर लेना इन चार को। उसके बाद इनकी वैल्यूज़ को आपने चेंज करना है। यहाँ पर जो आपकी फर्स्ट वैल्यू होगी वहाँ पर शायद डिफरेंट होगी, तो यहाँ पर आपने 8 लिखना है, सेकंड वन पर आपने 12 लिखना है, थर्ड पर आपने 21 लिखना है और फोर्थ पर आपने लिखना है 55। ये लिखने के बाद आप इनके यहाँ पर कुछ सेटिंग कर सकते हैं, जो आपने लाइन सेलेक्ट करनी है वो रख सकते हैं, आप अपनी मर्ज़ी से लाइन इसकी रख सकते हैं जो आपने रखना हो। और यहाँ पर आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कंफर्म पर क्लिक कर दूंगा। कंफर्म पर क्लिक करने के बाद हम अगेन यहाँ पर आ जाते हैं चार्ट पर। तो चार्ट पर आने के बाद एक और आपने इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है, वो ये है कि आपने टाइम फ्रेम कौन सा यूज़ करना है। अगर आप स्कैल्प कर रहे हैं, स्कैल्पिंग ट्रेड कर रहे हैं, तो उसके लिए आपने 5 या 15 मिनट्स का चार्ट यूज़ करना है। उससे ना ज़्यादा यूज़ करना है ना ही कम यूज़ करना है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो 1 मिनट्स का चार्ट यूज़ कर रहे होते हैं, तो 1 मिनट्स का चार्ट बहुत ज़्यादा फास्ट ट्रेडिंग होती है, उसमें आपके लिए मतलब ज़्यादा एक्यूरेसी से प्रॉफिट बनाना बहुत मुश्किल होता है। तो ये बेस्ट है कि आप 5 या 15 मिनट्स के चार्ट को यूज़ करें अगर आप स्कैल्पिंग करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर मैं 5 मिनट्स के चार्ट को यूज़ कर रहा हूँ, उसके बाद हम यहाँ पर 15 मिनट्स के चार्ट को भी यूज़ करेंगे। दोनों का यहाँ पर फ़र्क डिफरेंस देखेंगे कि यहाँ पर कौन सा हमें टाइम फ्रेम अच्छी एक्यूरेसी दे रहा है, फिर हम उसी पर ही ट्रेड करेंगे। तो फर्स्ट यहाँ पर मैं 5 मिनट्स के चार्ट को ले रहा हूँ। तो 5 मिनट्स के अगर आप चार्ट में देखें तो यहाँ पर ये सिलेक्टेड हो चुका है। इसमें आप देखें तो ये कुछ आपको लाइंस नज़र आ रही हैं, तो आपने इसमें किस तरह से ट्रेड करना है उसको थोड़ा समझिएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ लिखा हुआ यहाँ पर नज़र आ जाएगा कौन कौन सी है। यहाँ पर अगर येलो की बात करें तो वो एट है, ग्रीन ट्वेल्व, ये ब्लू ट्वेंटी वन एंड पिंक यहाँ पर फिफ्टी फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, हमने एंट्री कब लेनी है। अगर आपकी शॉर्ट की यहाँ पर बात करें तो शॉर्ट की जो आपने एंट्री लेनी है वो हमने तब लेनी है जब ये चारों लाइंस, चारों ई एम ए की लाइंस आपस में मार्च होंगी, आपस में जो मार्च होंगी और यहाँ पर जो पिंक लाइंस है 55 मूविंग एवरेज वो सब के ऊपर आएगा, सब लाइंस के ऊपर आ जाएगी वो लाइंस, और बाकी जो लाइंस है वो सब नीचे उसकी होंगी और जो येलो लाइंस है वो सबसे नीचे होंगी। मीन्स that के eight E M A moving average सबसे नीचे होगा और 55 मूविंग एवरेज सबसे ऊपर होगा। तब हमने रिटेस्ट पर एंट्री लेनी है शॉर्ट की और हमारा जो स्टॉप लॉस होगा वो 55 मूविंग एवरेज से ऊपर होगा, ठीक है। अगर वहाँ पर हमें लॉस होता है तो लॉस बहुत कम होगा, लेकिन वहाँ पर प्रॉफिट के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। और जैसे जैसे प्राइस नीचे जाएगी हम अपना स्टॉप लॉस मूव करते जाएंगे, को थोड़ा प्रॉफिटेबल बनाने के लिए अपना स्टॉप लॉस भी एंट्री पर कर देंगे। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो जैसे ही ट्रेड्स आपस में मार्च हुई और पिंक लाइन सबसे ऊपर और eight moving average means that yellow line सबसे नीचे आई, तो वहाँ से अच्छे खासी हमें डाउनफॉल नज़र आया और यहाँ पर एक शॉर्ट की पोजीशन बहुत प्रॉफिटेबल हमें क्रिएट करती हुई नज़र आई। और यहाँ पर अगर हम ट्रेड लेते तो अच्छे खासे प्रॉफिट भी होते हैं। जैसे ये तीनों लाइंस, चारों लाइंस आपस में मार्च होंगी और मूविंग एवरेज सबसे ऊपर होगा मार्च होने के बाद और येलो एट मूविंग एवरेज सबसे नीचे आ जाएगा, तब आपने रिटेस्ट पर यहाँ पर एंट्री लेनी है शॉर्ट की, ठीक है। यहाँ पर हमें यहाँ पर एक शॉर्ट की एंट्री मिलेगी और उसके साथ आप अपने टारगेट्स अपनी मर्ज़ी के रख सकते हैं और हम जो अपना स्टॉप लॉस रखेंगे वो थोड़ा यहाँ पर अबाव रखेंगे, लास्ट कैंडल्स के ऊपर ही रखेंगे, लास्ट कैंडल्स की क्लोजिंग के ऊपर, उसकी वीक्स के ऊपर रखेंगे अपना स्टॉप लॉस, कि अगर स्टॉप लॉस वहाँ पर हिट हो भी जाएगा तो हमें यहाँ पर कुछ ज़्यादा लॉस नहीं होने वाला। इसी तरह अगर हम यहाँ पर करें बात लॉन्ग ट्रेड की, तो लॉन्ग ट्रेड के लिए आपने क्या करना है, लॉन्ग ट्रेड के लिए भी सेम ही यही है। जब ये चारों लाइन आपस में मार्च होंगी और 55 मूविंग एवरेज सबसे नीचे आ जाएगा और yellow moving average mean eight value वाला मूविंग एवरेज सबसे ऊपर आ जाएगा, तब हमें यहाँ पर रिटेस्ट पर एक लॉन्ग की एंट्री क्रिएट करनी है। और लॉन्ग की एंट्री क्रिएट करने के बाद लास्ट जो होगी यहाँ पर कैंडल उससे नीचे हमें अपना स्टॉप लॉस रखना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमें यहाँ पर प्रॉफिट मिला। तो इसी तरह अगर यहाँ हम यहाँ पर नीचे और आ जाएं और यहाँ पर हम बात करें तो अगेन यहाँ पर जैसे ही ये चारों लाइंस आपस में मार्च हो रही हैं यहाँ पर, और जो एक मिनट आपको मैं समझाता हूँ। यहाँ पर जैसे ये चारों लाइंस आपस में मार्च हुई और ये पिंक लाइन सबसे नीचे आई, 55 वाला मूविंग एवरेज सबसे नीचे आया और बाकी इससे ऊपर ही मूव कर रहे थे। तो उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना अच्छा हमें एक स्कैल्प की ट्रेड मिली। और आपने यहाँ पर अपनी मर्ज़ी से स्कैल्पिंग में प्रॉफिट बुक करना होता है। इसमें ये नहीं कि आपको इंडिकेटर्स बताएगा कि आपने इस जगह पर प्रॉफिट बुक करना है, इस जगह पर आपने ये करना है। ये ऐसा स्कैल्पिंग में आपको खुद से ही करना होता है। अगर आप स्कैल्पिंग कर रहे हैं, स्कैल्पिंग के लिए फास्ट होना पड़ता है आपको कि आप लैपटॉप या आपके सामने आपका मोबाइल पढ़ो, ये नहीं कि आप ट्रेड लगाकर कहीं चले जाएंगे। ऐसा स्कैल्पिंग में नहीं होता। स्कैल्पिंग के लिए आपके सामने आपकी स्क्रीन ओपन रहनी चाहिए हर वक्त। आप लैपटॉप आपके सामने पड़ा है और आप मोबाइल पर ट्रेड कर रहे हैं, फिर ही आपकी ट्रेड आपको अच्छा प्रॉफिट दे पाएगी, अदरवाइज़ आप उसमें लॉस कर बैठेंगे। ये फास्ट ट्रेड होती हैं। यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर अप जा रही थी और यहाँ पर इसका ट्रेंड चेंज हुआ और यहाँ पर इसने एक शॉर्ट का सिग्नल दे दिया। क्या फाइव मिनट्स का चार्ट, अगर यहाँ पर हम बात करें फिफ्टीन मिनट्स की चार्ट की, तो यहाँ पर फिफ्टीन मिनट्स के चार्ट में भी सेम आप देख सकते हैं, इसी तरह ही इसने हमें एक्यूरेसी दी है और इस एक्यूरेसी के साथ इसने हमें अच्छा खासा यहाँ पर स्कैल्पिंग की कॉल्स दी हैं। और आप अगर इसको फॉलो करते हैं और जिस तरह आपको बताया गया है कि आपने इस पॉइंट पर एंट्री लेनी है, जब ये चारों ई एम ए आपस में मार्च करेंगे और 55 वाला ई एम ए सबसे ऊपर और 8 मूविंग एवरेज सबसे नीचे आएगा, तो वहाँ पर आपने एक रिटेस्ट पर अपनी शॉर्ट की एंट्री क्रिएट करनी है, शॉर्ट की एंट्री क्रिएट करनी है वहाँ पर आपने। और इसी तरह जब आप ये चारों मूविंग एवरेज आपस में मार्च होंगे और 8 मूविंग एवरेज सबसे ऊपर और 55 मूविंग एवरेज सबसे नीचे होगा, तब आपने अपनी एक लॉन्ग की एंट्री क्रिएट करनी है। स्टॉप लॉस का भी आपको बता दिया है, एंट्री का भी बता दिया है और प्रॉफिट बुकिंग का भी बता दिया कि आपने किस पॉइंट पर प्रॉफिट बुक करना है। इसके अलावा अगर आपको इस वीडियो के रिलेटिव, इस इंडिकेटर्स के रिलेटिव कोई भी इशू है तो आप नीचे कमेंट पे पूछ सकते हैं, अदरवाइज़ आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर आपको कुछ ही देर में रिप्लाई मिल जाएगा। और इसके साथ साथ अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप का हिस्सा नहीं है तो जल्दी से लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करें और हमारे टेलीग्राम ग्रुप का हिस्सा बने। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह।